अस्सलाम वालेकुम आज हम बनाकर दिखाएंगे बहुत ही स्पेशल बेसन की सॉफ्ट dahi phulki. 55 साल पुरानी ये रेसिपी है। इसका टेस्ट इतना ख़ास होता है कि अभी भी लोग इस सॉफ्ट dahi phulki को खाना पसंद करते हैं। बहुत ही अच्छा इसका टेस्ट होता है। आपने वो यूट्यूब पर बहुत सारी रेसिपीज़ देखी होंगी, लेकिन ये रेसिपी सबसे हटके है। तो चलिए हम आपको दिखाते हैं इसको किस तरह से बनाया जाता है। तो सबसे पहले लेनी है हमें चार लाल सूखी मिर्च जो हमने ले ली है। तो ये मिर्च कम तीखी वाली है, तो कम तीखी वाली मिर्च लेनी है। और उसके बाद में लिया है हमने हाफ टी स्पून ज़ीरा और छः से सात लहसुन की कली। चटनी को बनाने के लिए हमने लिया है एक मुट्ठी फ्रेश ताज़ा पुदीना। तो पुदीना आपको ज़रूर लेना है ठंडी ठंडी फुल्की में, ये ठंडा ठंडा पुदीने का टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आता है, तो आप इसको ज़रूर ऐड करिएगा। तो इसके बाद आप इसको मिक्सी जार में भी पीस सकते हैं या सिल पर भी पीस सकते हैं, लेकिन मैं इस चटनी को सिल पर ही पीसूँगी, इससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। ये देखिए चटनी बनकर हो चुकी है हमारी तैयार। अब इसके बाद हमने ले लिया है ये 400 ग्राम दही। तो दही हमारा बिल्कुल खट्टा नहीं है, ताज़ा फ्रेश दही है, घर का जमा हुआ। पहले हम दही को तैयार कर लेंगे। तो सबसे पहले दही को हम बहुत अच्छे से फेंट लेंगे, इसमें में बिल्कुल भी गुड़ी ना हो। और दही को जब हम अच्छे से फेंट लेंगे तो हम इसमें ऐड करेंगे वन टीस्पून ये चटनी। तो देखिए जितना आप तीखा खाना पसंद करते हो इतनी इसमें आप चटनी ऐड करें। तो मैं इसमें थोड़ा सा अब ऐड करूँगी काला नमक और इसके बाद मैं ऐड करूँगी थोड़ा सा वाइट नमक। तो नमक भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही ऐड कीजिएगा। तो ये देखिए फिर से हम इसको बहुत अच्छे से फेंट लेंगे। फेंटने के बाद में देखिए यहाँ मुझे थोड़ी मिर्च कम लग रही है, तो मैं इसमें वन टीस्पून चटनी और ऐड कर रही हूँ। तो मैंने आपको बोला था चटनी आप अपने हिसाब से ही इसमें ऐड कीजिएगा। अभी क्या करेंगे हम, इसमें हम पानी ऐड करके इसको हम रख देंगे। तो तकरीबन मैंने डेढ़ गिलास इसमें पानी ऐड कर दिया है। तो यहाँ जो है ना पानी हमें ना ही ज़्यादा मिलाना है और ना ही कम मिलाना है, इतना मिलाना है कि फुल्की हमारी इसमें अच्छे से डूब जाए, फूल जाए। तो देखिए ये हो गया है हमारा दही तैयार। अब इसको हम रख देंगे साइड में। फुल्की बनाने के लिए हमने लिया है ये थ्री टेबल स्पून हमने बेसन लिया है, यानी एक कप बेसन लिया है। और अब इसमें हम ऐड करेंगे ये चटनी जो हमने अभी बनाकर रखी थी। तो इस चटनी से बनाने से क्या फ़ायदा होता है, ये दही में भी काम आ जाती है, बेसन में भी काम आ जाती है। अलग से हमें कोई और मसाले ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। बहुत ही सिंपल सा तरीका है, इसको बना लें और आप इसको ज़्यादा बनाकर भी फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। अब हाफ टी स्पून से कम इसमें हमने नमक ऐड कर दिया है। थोड़ी सी हम ऐड कर देंगे हल्दी। हल्दी से क्या होगा, बड़ा अच्छा सा पीला पीला सुनहरी सुनहरी सा कलर आ जाएगा। इसके बाद हमें क्या करना है, थोड़ा थोड़ा पानी डालना है और इसका हमें घोल तैयार कर लेना है। तो यहाँ भी इस बात का ख़ास ख्याल रखना है, ना ही पानी ज़्यादा डालना है और ना ही इसको ज़्यादा थिक रखना है मतलब ज़्यादा सख्त भी नहीं रखना है। तो ये देखिए मैंने इसमें पानी डाल लिया है और इसको मैं बहुत अच्छे से फेंट लूँगी। तो देखिए अक्सर क्या होता है जब हम फुल्की बनाते हैं ना, फुल्की हमारी सॉफ्ट नहीं बनती तो वो एक वजह ये भी होती है कि हम बेसन को अच्छे से नहीं फेंटते। तो पहली वजह मैं आपको यही बताऊँगी कि बेसन को आप बहुत अच्छे से फेंटें, जितना आप इसको अच्छे से फेंट लेंगे ना, इतनी ही पकौड़ी आपकी सॉफ्ट बनकर तैयार होगी। तो दही को खूब अच्छे से फेंट ले, एकदम फ्लफी बना ले, एकदम फूल कर आ जाना चाहिए। बेसन को बहुत अच्छे से फेंटना है, एकदम फ्लफी होना चाहिए बेसन हमारा। इसके बाद में देखिए बेसन को हमने अच्छे से फेंट लिया है। अब इसके बाद हमने एक पिंच यानी एक चुटकी लिया है लिया है हमने मीठा सोडा, बेकिंग पाउडर भी आप इसको कह सकते हैं। और ये देखिए ये सोडा ऐड करने के बाद में फिर से हम इसको दही को अच्छे से फेंट लेंगे। तो तकरीबन मैंने दो से तीन मिनट बेसन को बहुत अच्छे से फेंट लिया है और ये देखिए बेसन हमारा बिल्कुल बनकर तैयार है। अब हम चलते हैं पकौड़ी बनाने के लिए। तो यहाँ दूसरी साइड मैंने तेल को गर्म करने के लिए रख दिया था। तो तेल हमारा मीडियम गर्म है, ज़्यादा तेज़ गर्म नहीं है। तो अब इसमें हम फुल्की डालना शुरू करते हैं। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो ये देखिए तरह से मैं हाथ से लेकर भी इसमें डालूंगी, लेकिन एक तरीका मैं और बताऊंगी। कुछ थोड़ा सा लोगों को हाथ से कंफर्टेबल नहीं लगता फुल्की बनाना। फुल्की हमारी गोल गोल बनकर तैयार होंगी। हाथ से फिर भी क्या होता है ना, थोड़ा सा सेप इनका ठीक नहीं आता, ख़राब सा हो जाता है। में फुल्की आ जाएंगी, उतनी फुल्की हम रहने देंगे। हल्की आंच पर इनको हमें फ्राई करना है। ज़्यादा तेज़ तेल गर्म नहीं होना चाहिए। तो ज़्यादा तेज़ से क्या होगा कि फुल्की हमारी जल जाएंगी और वो अंदर से कच्ची रह जाएंगी। तो अंदर से जो कच्चा कच्चा बेसन है वो बहुत ज़्यादा ख़राब लगता है। तो मीडियम आंच पर मैं इनको अच्छे से फ्राई कर लूँगी। हर साइड में इनकी चेंज करती रहूँगी। साइड चेंज करने के बाद में जब इन पे बहुत अच्छा सा इस तरह से सुनहरी कलर आ जाएगा, इनको मैं निकाल लूँगी। तरीका मैं आपको बताऊँगी फुल्की बनाने का, वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है और ये बहुत ईजी भी है। इससे ना ही आपका हाथ जलेगा और फुल्की बिल्कुल गोल गोल बनकर तैयार होंगी। तो देखिए इस तरह से स्पून लेना है और इसमें लेना है हमें बेसन और इस तरह से डालते रहना है। तो देखिए ये कितना इजी तरीका है। अगर आप बिगिनर भी है ना तो आप ये फुल्की बिल्कुल गोल गोल बना सकते हैं, वो भी बिल्कुल सिंपल तरीके से। तो मैं आपको बनाना बता रही हूँ और देखिए ये कितने अच्छे से गोल शेप में हमारी फुल्कियाँ आ रही हैं। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, बेसन में कभी भी आप सोडा जो हमने एक पिंच ऐड किया था वो ज़्यादा नहीं ऐड करना है। मैं आपको पहले बताना भूल गई। उससे क्या होता है, जब हम ज़्यादा सोडा ऐड कर देते हैं तो जब हम फुल्कियों को फ्राई करते हैं ना तो वो तेल ज़्यादा लेती हैं। ज़्यादा तेल में वो फ्राई होती है और वो तेल अपने अंदर बहुत ज़्यादा एब्जॉर्ब कर लेती है। तो इसलिए हमेशा सोडा जो डालें सिर्फ चुटकी से ही डालें, इससे ज़्यादा नहीं डालें।
बहुत सारे लोग कहते हैं कि ज़्यादा सोडा डालेंगे तो फूल फूली फूली सॉफ्ट बनेंगी। नहीं, और भी वजह है सॉफ्ट बनाने की, जो हमने बताया है। दही बेसन को अच्छे से फेंटना है। तो ये देखिए फुल्की हमारी यहाँ डाल दी है। अब इनको हम हल्की आंच पर सेकने देंगे। जैसे ये एक साइड से सिक जाएंगी और फिर हम इनकी दूसरी साइड चेंज कर देंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही है तो मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपनी फैमिली फ्रेंड्स में शेयर करें। ये दोनों साइड से फुल्की हमारी बहुत अच्छे से सीख गई है, बहुत अच्छा सा सुनहरी कलर सा आ गया है। अब इनको भी हम निकाल लेंगे। अब इसके बाद फुल्कियों को हम पहले ठंडा कर लेंगे। गर्म गर्म फुल्कियों को दही में नहीं डालना है जब तक कि उनका टेम्परेचर बिल्कुल हल्का ना हो जाए। तो देखिए फुल्कियाँ हमारी हो गई हैं बिल्कुल ठंडी। अब इसके बाद हमने ले लिया है दही और ये दही को हम स्पून से एक बार इस तरह से चला लेंगे, फिर सारी फुल्कियाँ हम इस दही में ऐड कर देंगे। अब इसके बाद फुल्कियों को हम स्पून की हेल्प से अच्छे से डिप कर देंगे और इसको कवर करके रख देंगे 10 मिनट के लिए, ताकि दही में ये फुल्कियाँ अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएं और ये और भी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएं। दस मिनट के बाद हम फुल्कियों को खोलकर देखेंगे और ये देखिए फुल्कियाँ हमारी दही में अच्छे से फूल गई हैं। इसके बाद हम एक पिंच रेड लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। हरा धनिया बहुत अच्छा लगता है, आप चाहे तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। इसके बाद हमने थ्री से फोर टेबल स्पून सरसों का तेल को बहुत तेज़ गर्म कर लिया था और तेल हमारा बहुत ज़्यादा तेज़ गर्म है, धुएंदार। इसमें हम ऐड कर देंगे थोड़ा सा ज़ीरा और उसके बाद इसमें हम थोड़ी सी हींग डालकर इसका हम तड़कन लगा लेंगे। तो ये देखिए ये हमारा तड़कन हो गया है रेडी और इसको हम dahi phulki में डाल देंगे। और ये देखिए dahi phulki हमारी हो चुकी है तैयार। अगर आप अपने मेहमानों को खुश करना चाहते हैं, कुछ स्पेशल बनाकर खिलाना चाहते हैं तो ये dahi phulki ज़रूर बनाइएगा, बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। और चलिए अब इसको हम आपको सर्व करके भी दिखाते हैं। तो देखिए ये ठंडी ठंडी dahi phulki गाढ़े गाढ़े दही के साथ बहुत ज़्यादा टेस्टी। तो अगर आप फुल्की खाने के शौकीन हैं तो प्लीज़ एक बार हमारे कहने से इस तरह से ज़रूर बनाकर खाइएगा। इंशाल्लाह आपको ये रेसिपी ज़रूर, ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स मिलते हैं मैं एक और ऐसी मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।